कोई दिक्कत नहीं है हेलो दोस्तों आप सभी को मेरा प्यार भड़ा नमस्कार चलिए बात करते हैं आज मेरा बेसिक क्लास खतम हो चुका है हमने क्या क्या डिसकस किया है इस क्लास में मतलब कम से कम 35-36 वीडियो होगा इसने पूरा इंगलीज का understanding जो की understanding point of the view से भी हो बहत important है Paper Reading के लिए important है और इंगलीज को Anndespan करने के लिए important है सारा वीडियो में ने upload कर दिया है पहले यशी क्लास से क्या था B-verb के बारे में आपको करवा दिया था बी भर्ब कौन है, बी भर्ब के बाद आता क्या है, यह सारे करवा दिये थे, आप हमारे प्लेइलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, हैब भर्ब के बारे में बता दिये थे, हैब भर्ब क्या है, हैब भर्ब के बाद क्या आता है, यह सारे बता दिये थे, जैसे बी भर्ब है तो बी भर्ब कौन-कौन? इज, आर, आम, वाज, वेयर, बीन और बीइंग, ठीक है? तो बी भर्ब के बाद क्या आता है? तो या तो subject, compliment आएगा या भी थरी, भी फोर आएगा. subject, compliment कौन? नाउन, पोर नाउन और अड्जेक्टिव. हैब भर्ब में क्या? हैब, हैड, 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 हैबिंग और हैज. इसके बाद आता क्या है? या तो बी थरी या नाउन आएगा. ठीक है? हमेशा रखिएगा जब हैब भर्ब है, तो बी थरी या नाउन. बी भर रहे तो subject, compliment, बी थरी और बी फोर. इसके अलावा भर्ब का first form नहीं आएगा, second form नहीं आएगा. मॉडल, मॉडल क्या है गो? मॉडल कितने होते हैं? तो तेरा. कौन-कौन? कान, कूड, मै, माइट, साल, सूड, बी लूड, आउट, नीट, देर, मॉस्ट, यूस्टू. यह सारे मॉडल होते हैं. अब मॉडल के बाद आते क्या है? तो वर्ब का first form आता है. क्या आता है? वर्ब का first form आता है. ठीक है? V1, V1, V2, V3, V4, V5 पे कैसे sentence बनाते हैं? वो भी discuss कर चुके हैं. आप हमारे प्ले लिस्ट पे जाके वो देखिएगा, V1 पर कैसे sentence बना है, V2 पर कैसे sentence बना है, V3 पर कैसे sentence बना है, V4 पर कैसे sentence बना है, और V5 पर कैसे sentence बना है, ठीक है? वो बहुत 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 इंपोर्टेंट है आपके लिए, आपके understanding point of view के पूर्ण से. और transitive verb, intransitive verb, वो verb जो object लेता है, अबजेक्ट को noun या पर नाउन, इंट्रांजिटीव जो object नहीं लेता है, तो इस तरह का सारा कुछ मैंने चाइनल पर discuss कर चुका हूँ, ठीक है, फीर देखो subject, subject क्या होता है, तो सारा कुछ subject के बारे में बता चुके है, object क्या होता है, तो object receiver होता है, क्या verb क्या action का receiver होता है, object मिलता है, कैसे मिलता है, तो transitive verb से what or whom का reply मिले, die transitive से what or whom का reply मिले, क्या मिल जाएगा, object मिल जाएगा, फीर subject compliment, क्या काम करती है, subject को, subject compliment क्या है, subject के बारे में extra information देती है, अब subject compliment कौन है, noun पर noun और adjective, तो यह सारा कुछ हम discuss कर चुके हैं, फिर है object compliment, फिर क्या है, object compliment, तो object compliment के भी बारे में हम क्या है, पूरा discuss कर चुके है, जो object को पूरा करे, object कैसे मिलेगा, तो transitive verb से water whom का reply मिले, object मिल जाएगा, फिर article, जहां भी article आ गया, तो आपको क्या आ जाता है, noun, अगर article आया तो क्या जाएगा, noun, और noun से पहले क्या जाता है, adjective, जितनी मर्जी adjective है, वो डाल दीजे, फिर adjective के बाद क्या जाएगा, add verb आ जाएगा, ये सारा कुछ, सारा detail बहुत ही helpful है आपके लिए, आपके understanding point of view से, आपके exam के लिए, आप हर चीज समझ सकते हैं, इस channel पे, तो मेरे playlist पे नोट्स बना के उसको अच्छे से देखिये और पेपर इडिंग करने का कोशिज कीजिए, definitely improvement आएगा, पिर पोजीशन क्या था, तो sentence में extra information एड करता है, इसके पिर पोजीशन के बाद क्या आता है, तो बोलेंगे before noun या pronoun, जैसा कि हम पेपर में discuss करते रहते हैं, before noun या pronoun, अ जितनी मर्जी adjective है, लगा सकते हैं, जब adjective हो जा तो आडवर्ब लगा लेना, चंजंग्चन क्या काम करती है, तो चंजंग्चन दो sentence को जोडती है, या दो word को जोडती है, यह भी बहुत important है, हमने discuss कर लिया है, नाउन क्या काम करता है, तो subject का काम करता है, object का, subject complement का, object complement का, फिर पोजिशनल अबजेक्ट का सारा काम ये नाउन करता है, उसी तरह जो नाउन है, वो पुरनाउन है, नाउन के जगा पे क्या आता है, पुरनाउन, अगर यहां पे नाउन है, तो इसे पहले आप क्या डाल सकते हो, अगर यहां पे नाउन है, तो इसे पहले आप क्या डाल किया है जोव सिक अभी इंगली के लिए what can't GB for about menCharlie एगा आड़वर्व के बाद एड़ेक्टिप ही आऽ सकता है कर एड़वर्व के बाद Kud Barbara भी आएगा अबैट्वर है तो है पर क्या हो जाएगा नाउन यहां पर देया ट्पर्भ यहां प्रद्पा सकते हैं अजीक्टिब लिग सकते हैं इसमाने कि अभने कभी धंट नहीं होगा बद समझ्हें। फिर डू भर्ब है, क्या है? डू भर्ब है, अब डू भर्ब के बाद भर्ब का कौन सा है फर्म तो बोलेंगे भर्ब का फॉस्ट फर्म, अब एक बात समझ्जा, ठीक है? हमने ये सबसे इंपर्टन भी 1, भी 2, भी 3, भी 4 और भी 5, इन सारे पे मैंने क्या है? संटेंस बनाय इंपर्मेशन एड करेगा, कंजंक्शन हो सकता है, नया संटेंस ला दे, या दो वर्ट को जोर दे, तो ये वाला प्लेलिस्ट जरूर देखना बहुत ही इंपर्टन है, बहुत ही कारगर है, ये भी 2 वाला क्या करता है, तो पास्ट को है, ठीक है? ये भी 3 पर कैसे बनेगा और V4 पर कैसे बनेगा और V5, तो ये सारा कुछ क्या है, डिस्कस कर चुके है, आज बस यही इसी के साथ है, कि क्या डिस्कस हो चुका है, क्या हम अचीव कर लिये है, आप एक बार उसको क्या किजिएगा, कोपी पे लिखिएगा सारा कंसेप्ट, पेपर पर के देखिएग ठीक है, अब चलो, इतना तो मेरा हो गया था काम, मैंने इतना कर दिया है, अगर कुछ छूटता है, उसके बारे में हाइलाइट कर देते, फिर आएंगे अब पेपर पे, चलिए पेपर का कहानी, शुरू करते हैं, अब चलो, यहां पे जैसा कि पेपर दिख रहा होगा, त अब लिएक निकालो, थी का चंजंक्शन, कहान है, पिर पोजीशन, कहान है, कहान है, क्या था, क्या ऐखा यहाई、 रिपोजीशन दो शुरू के बाद क्या, यहान निकालो, दिख रहा है, तो जैरंड आज इंफिनीटि वए विया है, दिस्कस निटेटािशन कर चुके है, इसकर बारे में भी बहुत सारा वीडियो मेंदिसकर्ष रचुक है इनट के वारे में इन्फिनिटी-पेपर ठीक है तो और एक बता दू एक मतलब टेस्ट पेपर भी आपको यहां पर दिया जाएगा जिस टेस्ट पेपर को आपको क्या करना है बनाना है जब टेस्ट पेपर बना लेंगे तो उसका क्या होगा डिस्कॉसन भी हो जाएगा ठीक है तो चलो यहां पर देख लेते हैं तो जेरन बताते हैं जेरन इंफिनिटी पार्टिसिपल यह सब भी हो चुका है प्लेलिस्ट में चाहिए अहां पर देखिए सारा कुछ अ अब देखते हैं चेन्नाई की बात है चलो प्राइम मिनिस्टर नरेंदर भोदी ठीक है यही आपका क्या हो गया सब्जेक्ट हो गया पहले मैं जाता हूं ठीक है चलिए अब खुद से कडिये ठीक है बील अब चुकि बील आया तो भर्ब का क्या होगा फॉस फॉर्म ही तो दोनों के बीच में क्या सकता है तो बोलेंगे अड़ भर्ब क्या सकता है है helping और main भर्ब के बीच में क्या सकता है यहां पे तो बोलेंगे अड़ भर्ब ठीक है तो कुछ अपना भी extra knowledge लगाते चलेंगे बील इनोग्रेट अब उधाटन करेंगे किसका तो देखो transitive की प्रजेक्ट हो गया नाउन यह दोनों adjective अब several मतलब बहुत सारा तो नाउन क्या हो जाएगा पूलेंगे इन्कुलूडिंग होता है फिर पोजीशन क्या होता है फिर पोजीशन अब उसके बाद देखो भी फोड है नहीं पर नाउन है नहीं तो क्या होगा नाउन क्या होग इंट्रेगेटेड टर्मिनल बील्डिंग इस्टेट ऑफ द इन्कुलूडिंग क्या है इस्टेट ऑफ द आर्ट इंट्रेगेटेड टर्मिनल बील्डिंग अब यहां पर दा लगा हुआ है तो यह क्या होगा है नाउन यह दोनों adjective सेट अप अब यहां पर देखना है सेट यह भी होता है, अब अगर इसको मान लो B3, तो B3 तो हो नहीं सकता है, ना है भर्व है ना भी भर्व है, चलो B2 मान लेते हैं, तो यह setup का, चलो, भर्व कौन है, यह भर्व को जोड़ने के लिए क्या चाहिए था, वो भी नहीं है, तो यह भी क्या है, नहीं होगा, मतलब क्या हो जाएगा, adjective, setup, जो की, अब adjective हो गया तो भी निंग क्या, जो की बनाया गया था, एट टोटल आउटले अफ इतना करोर, कितना करोर के आउटले पर, 2.437 करोर के आउटले मतलब पूजी पर, आट, चेननाई एरपोर्ट, कहाँ, चेननाई एरपोर्ट, चुकि छोटा अस्थाना इसलिए क्या लिखा, आट, बढ़ा रहता, तो इन लिखता, यह भी exam point of view से important है, अट है, तो उसके बाद देखो, यहाँ पे noun, यह क्या हो गया? Adjective, चेननाई क्या हो गया? Adjective, चेननाई नाउण ही है, लेकिन यहाँ पे काम क्या कर रहा है? Adjective का, upon his arrival, ठीक है, उसके his, अभी upon क्या है? फिर पोजीशन, फिर पोजीशन के बाद क्या है? तो बोलेंगे noun क्यों कि हीच जो है वह पोसेसीव ऐड्जेक्टिव अब पोसेसिव एड्जेक्टिव के बाद क्या आता है हmême पर्षान नाउं ही आता है इसके राईवलपक इन द स्टेट में On Saturday, कब की बात कर रहा है, Saturday को, तो Saturday को ऐसा कुछ होगा, Integrate करेंगे, Security, अभी आही हो गया, subject, has, क्योंकि subject, singular, verb, singular, has के बाद देखो, भी थिरी है, तो बोलेंगे, हाँ, being, अब being भी भर्ब है, है, भी भर्ब के बाद देखो, तो यह कौन सा फर्म आया है, तो बोलेंगे, भी थिरी आया, कौन सा फर्म, तो भी थिरी, क्यों, क्योंकि भी फोर रहता, तो आई एन जी फर्म में, बी भर्ब के बाद अगर फ़र्ब आता है तो 3 या 4, 4 रहता है तो YNG नहीं तो 3 है, तो बताओ active की passive, बी भर्ब प्लस V3, बोले क्या, passive, क्या मतलब होगा, security has been beefed up, मतलब सीव बढ़ाया जा चुका है, ठीक है, security बढ़ाया है नहीं, security बढ़ाया जा चुका है, in the view of, इस उद देश से, while, मतलब जब की, अब while है, तो दोनों काम क्या होते हैं, साथ साथ होते हैं, ठीक है, while, motorist, ठीक है, have been asked, अब बता नहीं है, active की passive, have के बाद बी भर्ब है, तो है, बी भर्ब के बाद B3 है, तो have been asked, motorist को कहा जा चुका है, motorist कहा नहीं है, mostist को कहा जा चुका है, क् तो जो सब्जेक्ट होगा वो डूर रिसीवर होगा डूर नहीं करने वाला नहीं होगा उसके काम होगा तो प्लान करो ठीक है एहेड पहले ऑफ दियर जर्नी उनके जर्नी के पहले ऑफ के बाद देखो पूसेसिव अगया तो हंडेट परसेंट के आगा नाउन पहुचने के लिए गाँ डियर इस दिनेशन उसके डिस्टीनेशन पहुचने के लिए अज अब देखना आज पीपोजीशन है की कंजंसन है अगर कंजंसन हुआ तो इसके बाद सब्जेक्ट भर्ब का पेर होगा नहीं तो यह पीपोजीशन इलेब्रेट ट्राफिक डाइव सब्सक्राइब कर देना अब बताना एक्टिव की पैसिव बोलेंगे पैसिव क्योंकि बीभर प्लस बीतरी है डाइबर्जन बनाया जा चुके हैं तो आज क्या काम करने लगा कंजंशन का कि इसके बाद भी सब्जेक्ट भर्भ है इधर भी सब्जेक्ट भर्भ है चलो फॉल इसको जेरंड कर दो तो इसका भर्भ है इसको जेरंड कर दो तो इसका भर्भ है यहां तक में देखो यहां कॉमा लगा लगा तो इसका मतलब यहीं काम खतम है क्या यहां पर क्या इसका भर्भ है नहीं है अगर इसको बना दो क्या आपजेक्ट तो तॉ पहले है नहीं पुर्प्रोजिशन है तो नहीं है तो इसका मतलब यह क्या जेरंड भी नहीं है तो क Will open, open what? तो ट्रांजिटीटीव अब्जेक्ट कोन आया है? तो नाउन, क्योंकि यहाँ पर दॉ आ गया है? New Terminal, क्या open करेंगे? New Terminal, the first phase, अब दॉ फर्स्ट, फर्स्ट से पहले दॉ क्यों लगाया? तो Ordinary से पहले, Ordinal से पहले क्या लगाते हैं? दॉ लगाते हैं, the first phase of which, जिसका, of which मतलब जिसका, of, for which, जिसके लिए, on which, जिस पर, ठीक है? To which, जिसको, ठीक है? In which, क्या हो जाएगा? जिस में, उसी तरह, for whom, for whom. For whom, जिसके लिए, from whom, क्या हो जाएगा? जिस से, for, to whom, जिसको, अब बताना, दोनों में अंतर क्या है? तो यह किसके लिए गया है, human beings के लिए, और यह किसके लिए है, बस तु और, जानवर के लिए, ठीक है? तो यह हमेशा याद रखिएगा, of which, has been completed, अब has been completed, active की passive, तो बोलेंगे passive, has है, है, उसके बाद क्या है? बीवर, कौन सा form? बीथरी, has been, जो की complete किया, जा चुका है, जिसका, the first phase of which, has been, of which क्या है, तो बोलेंगे object, किस इसका, फिर position का, तो कभी subject बनेगा, नहीं बनेगा, तो first phase has been completed, पहला phase complete कर दिया जा चुका है, passive है, it is expected, बताना active की passive, तो बोलेंगे passive की बीवर प्लस, बीथर क्या है, बीथरी, बीवर्ब के बाद क्या था, बीथरी या, बीफोर, तो यहाँ पर क्या है, बीथरी, तो इससे उमिद की आ जा रहा है, to enhance, अब to enhance, बरहाने के लिए, the passenger traffic, क्या बरहाने के लिए, पैसेंजर ट्राफिक बरहाने के लिए, ठीक है, to, इतना million per year, इतना million, 35 million per year, ठीक है, this will be, अब this will, अब भी है, तो बताओ यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, तो यहाँ पर, क्या है, तो बोलेंगे subject, compliment, noun, आया है, क्या लग यहाँ, and, तो बताओ यहाँ, an important addition, यहाँ पर, क्या हो जाएगा, noun, और यह क्या हो जाएगा, adjective, to, Chennai infrastructure, इन्हें के, infra structure के लिए important है, it, it के बाद, बील, बील के बाद, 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 भर्ब का कौन सा फर्म, तो बोलेंगे first form, यहाँ पर क्या सकता है, तो बोलेंगे adverb, it will also boost, it will always boost, बूस्ट करेगा, मतलब बढ़ाएगा, क्या यहाँ पर किसको जोड़ रहा है, also को क्या, तो also इधर है ही नहीं, इधर तो देखना कि यहाँ एड भर्ब है, तो यहाँ पर किसको जोड़ेगा, boost और benefit को, बूस्ट और benefit का subject कोन, तो बोलेंगे it, तो benefit का भी subject कोन जाएगा, it, दोनों जूरा किसे है, तो बील से, it will boost and benefit, अब चुकि भर्ब से पहले, याद रखना, में भर्ब से पहले, एड़ भर आता है, अब benefit करेगा, किसको लोकल एकनॉमि, किसको बेनीफिट करेगा, लोकल एकनॉमि को, मोधी है, बूइट कहां था, तो इस चेन्नाई airport officer के अनुसार, द न्यू, अब दा आ गया, तो इसका खोज यह noun को है था निव इंट्रिगेटेड टर्मिनल टर्मिनल क्या हो जाएगा नाउन की इज लगा हुआ हुआ थीक है तो यह बताए यह इंट्रिगेटेड क्या हो जाएगा तो adjective कौन सा adjective तो past participle new निव भी क्या हो जाएगा adjective इज श्प्रेड अब इज के बाद क्या है भी फोलेंगे भी थिरी तो बोलेंगे भी थिरी फैलाये जाता है एक क्रॉस टू पॉइंट टू जीरो लाक स्क्वार किलोमेटर पूरे इतने किलोमेटर में एंड उड और उड अब देखना सब्जेक्ट सेमी रहेगा ठीक है सब् इजेंग्स टूदू दूर्य मिटर मतलब मुड्यose क्सात्र आब अब अब बताने कर यह बोलते हैं वहर्ब का कatiques साधeur धर्म है यहां फैर सफ्वाम है और इसमेर्ट जो हुआ इजाना सपाने हैство और अपर शूम्ट अवर्प सरीक क्यों है बर रहा air traffic इन तमिल नाइडू कहां पे तमिल नाइडू में तो बड़ा जगा है तो इन लगा दिया छोटा जगा है तो एट लगा दिया तर्मिनल इज अल्सो ए अल्सो का पोजीशन कहीं भी हो जहां पे स्ट्रेस डालना होगा ना वह अहीं पे वह अल्सो रहेगा ए रिफ्लेक्शन टर्मिनल क्या है इज रिफ्लेक्शन दिखाता है क्या अफ गॉर्मेंट कमिट्मेंट गॉर्मेंट का कमिट्मेंट अब नाउन का पोसेशन किस पे नाउन पे देखो नाउन का पोसेशन है ना डाउन पे, ट्वार्स किसकी तरफ, ट्वार्स है पिर पोजीशन, अब बताना पिर पोजीशन के बाद क्या है, तो बोलेंगे, बीफोर आया, ट्वार्स परवाइडिंग, परवाइडिंग वाट, हाइड क्वालिटी इन्फरारे स्ट्रक्चर तू ट्रेवलर्स, किसको, ट्वार्स के बाद क्या है, बीफोर, और ये, बीफोर इसको बोलते क्या है, तो जेरंड, क्या ये अबजेक्ट लेगा, तो बिल्कुल लेगा, हाइड क्वालिटी इन्फरारे स्ट्रक्चर तू ट्रेवलर्स, ठीक है, बीद दा एनूल पैसेंजर, हैंडलिंग कैपसिटी पैसेंजर, हाइड बटाना हांटलिंग क्या है, है ये बीफोर है, नहीं, बीफोर इसे पहले नहीं है, चलो जेरंड है, तो यहीं तक समाप्त हो गया, अगर सब्जेक्ट देते हैं, तो क्या इसका वर्ब यहां तक है, नहीं, अबजेक्ट नहीं क्योंकि एट्र fijक्ट नह नावन का पोसिति, नावन पे नहीं है. अद्जेक्टीछिफ हो गया तो रहएति हो गया किया थाच तो फैसलिटी, at the Chennai airport, तो नाउन कोन, नाउन कोन, नाउन एयरपोर्ट क्या होगा है, नाउन चननाई क्या होगा, adjective कभी पुर्रल नहीं होगा, बिल, क्या है, बिल, बिल के बाद भर्ब कहा है, कौन सा फॉर्म, तो फॉर्स फॉर्म हमेंसा क्या है, बिल इंप्रूफ के चुक्कि यहां पर फिर पोजीशन है, तो यहीं क्या होगा, noun, आई यह बचा क्या, adjective, यह बचा क्या, adjective, फिक है, for all, सभी के लिए, the minister of civil aviation, minister है क्या, civil aviation said, कहा, the terminal, ठीक है, the के बाद क्या है, noun, is, equipped, अब बताना equipped फॉर्म का कौन सा फॉर्म है, तो बोलेंगे third, फॉर्थ है क्या, नहीं, इज के बाद subject, complement, और फिफोर, बीथ, equipped है, मतलब सुसाचीत किया जाता है, बीथ 108 immigration counters, इमाइग्रेशन कितने है, 108, अब बताना, बीथ के बाद फिफोर है, नहीं, पर नाउन है, नहीं, तो क्या है, noun, अब कोन सा नाउन है, तो यह वाला word, noun है, यह वाला यह which are split, अब बताना which क्या होता है, तो relative pronoun कि इसके लिए आया है, तो in counters के लिए आया, counter singular की poor rule, तो बोलेंगे poor rule, तो क्या लेगा, each की R, तो क्या लिया, add split, split बताना verb का कौन सा form, तो बोलेंगे third form, fourth form तो होई नहीं सकता, क्योंकि ing नहीं है, तो क्या हो गया, split हुझे, मतलब ब equally, ठीक है, तो यह क्या हो जागा, add verb, कैसे बाटा जाता है, तो equally, तो यह क्या हो जागा, add verb, between, between, arrival and departure area, किस के बीच, तो arrival and departure area के बीच, अब चुकि between लगा, तो यहां पे क्या लगा, and, याद रखिएगा, फिपोजीशन में पढ़ना है, between हो, तो and लगाना है, ठीक है, as well as it would significantly enhance, अब would है, तो बर्ब का first form आ गया, तो यह significantly क्या है, तो बोलेंगे, add verb, बताया न, कि helping verb में बर्ब के बीच में आता है, add verb, आद दूसरा देखो significant, क्या होता है, adjective, आइस में ly लगा देंगे, तो क्या हो जागा, add verb, significantly enhance, क्या है enhance करेगा, dot travel experience, अब यह इसका क्या हो गया object, for passengers, किसके लिए, passenger के लिए, by expediting, अब expediting मतलब बढ़ा करके, अब देखो by reading, और करके, notes कीजेगा, by playing, खेल करके, by reading, पर करके, by keeping, रख करके, by buying, खरीद करके, तो by expediting, मतलब बढ़ा करके, लिख लेना, by reading, पर करके, पर करके, by playing, खेल करके, ठीक है, खेल करके, तो by expediting, अब यह इसका कॉन सा फोर्म है, तो बोलेंगे भी फोर, इसको बोलेंगे क्या, जेरंट, क्या बढ़ा करके, the transit process, transit process को बढ़ा करके, besides, besides, एस लगा हो तो इसकी अलावा, एस ना हो तो बगल में, एस रा एस हो तो अला beside the integration, integration के अलावे, of the integrated new terminal, अब पता कर लिजेगा, कहां पे नावन है, क्या है, ठीक है, मोदी बील फ्लाग ओफ, अब बील के बाद भर्ब का फोर्स फोर्म, क्यों मॉडल के बाद क्या था भर्ब का फोर्स फ्लाग ओफ, यहां पे आप एड़ बर्ब का फोर्स फ्लाग करेंगे जंडा दिखाएंगे किसको बंदे भारत रेंड को, बीट मीं चेन्या याए, कैमबर तूर, अब देखो बीट मीं आया तो एंड आया ना, क्या आया, क्या आया, कैमबर तूर, अट दा पूराग ची थालवर, डक्टर एम जी यार्ट सेंट्रल, रेलवे स्टेशन हेयर, कहाँ पे हेयर, तो यहाँ पे, ठीक है, यह नाम है, देख लेंगे, साउथेन इंड रेलवे, बील ऑपरेट, ऑपरेट करेगा, दा हाई स्पीड बंदे भारत एक्सप्रेट, अब बील के बाद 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 का फॉस्परम, अबजेक लिया, ले लिया, कौन है, तो न ठीक है, बीट में टू सीटी, किसके बीट, दोस्टी के बीट, अन अल देज, सभी दीन, एक्सेप्ट बेजनर जे, मतलब, एक्सेप्ट मतलब बेजनर जे को छोड के, अलाबे, ठीक है, बेजनर जे के अलाबे, अब दात ट्रेन नाउन हो गया, बील प्लाई, मतलब ठीक है, at a speed of 130 km per hour, ठीक है, reaching, अब reaching बताना फिर क्या है, क्या ये जेरंड है, देख लो, फिर comment कर बताना, reaching क्या है, तो ये adjective मिलेगा, ठीक है, the destination, कहां पहुचना, destination, on both side, दोनो तरफ, in 5.50 hours, मतलब 6 घंटे लग जाएंगे, thereby, saving, अतह, ठीक है, अतह, saving, अब saving देखना, क्या कर रहा है, तो adjective कितना, 1.20 hours, journey time, ठीक है, इतना कम हो जाएगा, compared to, compared के साथ हमें साथ हमें साथ है, close test में साथ है, compared to, express train, express train के compression में, साथ हैं, साथ हैं, रेलबे सेड, साथ हैं, ने कहा, तो डेर घंटा घटा दिये, तो कोई बड़ी बात नहीं है, थोड़ा सा और ज्यादा रहता, दो घंटा में हो जाता, तो और अच्छा रहता, तो पेपर कैसा लगा, वो आप कमेंट करके बताएगा, अभी तक का जितन पुरी नहीं कि एक ही गलती हो, तीन, चार, पांच गलती हो सकता है, कम से कम पचास कोश्चन रहेगा, बेसिक से, अगर आप बेसिक सारा वीडियो का कर चुके हैं, तो अच्छे कोश्चे है, अच्छे मांक्स आपके आ जाएंगे, ठीक है, तो यही है, आप पेपर इडिं इन्फिनिटी वाला कंसेप्ट, ठीक है, परजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल वाला कंसेप्ट, भी फोर क्या काम करता है, तो भी फोर तीन काम करता है, कौन-कौन, एक भर बनना, एक जेरंड बनना, एक परजेंट पार्टिसिपल बनना, भी थिरी क्या काम करता है तो एक फर्ब बना एक एड्जेक्टिव बना जिसको पास्ट पार्टिसिपल बोलेंगे तो यह सारा कुछ बहुत इंपोर्टेंट चीज है आप यह देख लीजेगे ठीक है तो मिलते हैं फिर उसके बाद देखो यह जब हो जाए ना सीरीज तो पेपर इडिंग तो क पोर एक दो जाए प्यास का पेपर आफट।